श्री आशा पुराधाम जुनागर्ड गुजराद भारत देश का गुजराद प्रांद धार्मिक आस्थाओं एवं सांस्कृतिक विविदताओं से सम्रिद्ध है ये राज, मुख्यता, गुजराद, सौराष्ट्र और कच्छ तीन सांस्कृतिक शित्रों में बटा है गुजराद में अनेक ऐसे प्राचीन तीट स्थान है जिनका उलेक पुराणों में मिलता है और जहां की पावन यात्रा करना श्रद्धालू अपना सौभाग्य समझते है जैसे सोमनात स्थित, पवित्र जियोतिरलिंग, अम्बाजी शक्तिपीट, आदी गुजराद राज्जी के सौराष्ट छेत्र में गिर्नार परवत माला की तलहटी में बसा जुनागर ऐसा ही एक पावन नगर है जहां धर्म और संस्कृती की एक से बढ़कर एक आलिशान धरोहरें विद्धिमान है गिर्नार परवत भी बड़ा पवित्र स्थान माना जाता है गिर्नार परवत की आध्यात्मिक और धार्मिक महत्ता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि ये परवत पौरानिक काल में रिशी मुनियों की साधना की स्थली रहा है जूनागड का बड़ा सम्रिद्धि तिहास रहा है जूनागड में बना श्री आशापुरा धाम मंदिर सनातन धर्म और सांस्कृतिक महत्ता को दर्शाने वाला एक सुन्दर स्थल है जहां आदिशक्ती जगत जन्नी देवी मा श्री आशा देवी जी के रूप में विराजमान है जूनागड में राजकोट रोट पर बना श्री आशापुरा धाम एक सुन्दर मंदिर है जूनागड को दिविमान करता हुआ श्री आशापुरा धाम मंदिर गुजरात की महान संस्कृती के दर्शन कराता है मंदिर की सुन्दर्ता और रम्निक्ता मन में ईश्वर के प्रती आस्था जगाती है श्री आशापुरा धाम मंदिर परिसर में विविद देवी देवताओं की प्रतिमाय विराजमान है कहते हैं कि किसी कारे को शुरू करने से पहले श्री गणेश का नाम लेना चाहिए श्री आशापुरा धाम मंदिर में सर्व प्रतम गणेश जी के दर्शन होते है वक्र तुंड महाकाय सूरि कोटी समप्रभा निरविग्णम कुरुमे देव सर्व कारेशु सर्वदा भगवान गणेश जी वास्तों में सभी विग्ण वाधाओं को दूर करने वाले देवता है वो करोडों सूरे के समान तेजों में है इस मंदिर में भगवान श्री गणेश जी की बहुत ही मनोहारी मूरत स्थित है वही पर समीप में ही बजरंग बली हनुमान जी की प्रतिमाई स्थित है जिने जनियों चड़ाया गया है हनुमान जी अपने ब्रह्मचर के बल से ही सभी देवताओं में श्रेष्ट माने जाते हैं वो भक्तों में अपने अपार बल और बुद्धी के लिए पूजनिये हैं मंदिर के मुख्य दर्बार में काली माता के दर्शन होते हैं वास्तों में मा आदिशक्ती जगदंबा एक होकर भी अनेक रूप धरन कर जगत का कल्यान किया करती हैं माता दुर्गा के अनेक रूप हैं जिन में मा काली उनका रौदर रूप माना जाता है एवं विद्या का भंडार रखने वाली वीना वादिनी मा सरस्वती जी की अती सुंदर प्रतिमाय विराजमान हैं श्री आशापुरा धाम मंदिर में माता रानी का दर्बार अत्यंत सुंदर है एवं मन को शान्ती प्रदान करने वाला है माता रानी के इन विविद रूपों के एक साथ दर्शन करने से मन में शांती का भाव जाग उठता है मन से सारे भै दूर हो जाते हैं मंदिर में इस्थापित सभी मुख्य देवी देवताओं की प्रतिमाए अत्यंत ही सुन्दर एवं मनभावन है श्री आशापुरा धाम देविस्थल के प्रांगण में एक और माश्री बूट भवानी की सुन्दर मूरत स्थित है सुन्दर साज प्रिंगार में मैया रानी का रूप अत्यंत मनुहारी लग रहा है मस्तक पर सुर्ण मुकुर धारन किये और फूल मालाओं से सजी माता रानी के सुन्दर का क्या कहना आखें बस एक टक उन्हें देखना चाहती हैं उनके सम्मुखी नाग देवता विराजमान है मुझको तो देते मैया तू दिल में एक कोना ना चाहूं हीरे मोति ना चाहूं चांदी सोना मुझको तो देते मैया तू दिल में एक कोना तू दिल में एक कोना ना चाहूं हीरे मोति ना चाहूं चांदी सोना समीप में ही श्री तिरूपती बाला जी और भगवान श्री लक्ष्मी नारायन और भगवान श्री नाथ जी का मंडप शोभाय मान हो रहा है तिरूपती बाला जी भगवान लक्ष्मी नारायन तथा श्रीनाथ जी, तीनों ही भगवान विश्णु जी के रूप है भगवान विश्णु के तीनों रूपों की प्रतिमाए बहुत ही लुहावने रूप में एक साथ विराजमान है वास्ताव में हिंदु धर्म सिर्फ एक विश्वास ही नहीं है बल्कि ये कारण और अंतरग्यान पर आधारित है इसके सार को समझपाना दुरलब है श्रीहरी नारायन संसार के पालन करता है हर होनी अनहोनी उनकी ही इच्छा का परिनाम माना जाता है वही आदिपुरोश है और संपून संसार उनकी ही शरण में है भगवान श्री नारायन के अनेक रूप और नाम है मंदिर प्रांगन में कोटेश्वर महादेव का पवित्र शिवलिंग स्थित है कोटेश्वर महादेव मंदिर में सूक्षम स्वरूप में सूर्य नारायन देव के साथ नवग्रह की प्रतिमाय विद्धिमान है नवग्रह की पूजा का गहस्त जीवन में बहुत ही महत्व है भगवान शिवजी के पवित्र शिवलिंग का फूलों से श्रिंगार किया गया है गर्वग्रह में शिवलिंग के समीब स्थित, नाग देव की प्रतिमा और भी लुभावनी लगती है शिवलिंग के उपर कलश रखा गया है, जिसमें से निरंतर बून्द बून्द टपकते जल से शिवलिंग का जलाभी शेख होता रहता है गर्वग्रह में ओमकार लिखे त्रिशूल तथा भगवान शिव का प्रिवाधियंत्र दमरू स्थित है जल कलश को भी फूलों से सजाया गया है ऐसी मानिता है कि शिवलिंग के पूजन से गर्षदोश, कारे में आने वाली बाधाएं और उपरी बाधाएं दूर होकर विध्या, धन, सुख तथा समरिद्धी प्राप्त होती है शिवलिंग के समीप में श्री भादरेचा बाबू, श्री बहुचर मा, श्री मलबपा, श्री ललिता, श्री मां अंबा, श्री वेराय माताजी एवं मां संतोशी की प्रतिमाय सुशोबित हो रही है शिवलिंग के सम्मुख ही नंदी जी विराजमान है ओम शिवाएल नमाः ओम शिवाएल नमाः मंदर में श्री शनीदेव जी की श्याम रंग की मुरत स्थापित है सुन्दर आभूशनों से सजे श्री शनीदेव जी बहुत ही लुभावने नज़र आ रहे है भारत की विविदता में एक टाका सबसे बड़ा प्रमान हमें सनातन धर्म में वर्नित विविन देवी देवताओं से मिलता है विविन रूपों में दिखाई देने वाले ये सभी देवी देवता एक ही महान शक्ती के अंश है उसी प्रकार बाहर से दिखाई देने वाली विविदताओं से परे हम सभी मनुष्य भी वास्तविक्ता में एक ही हैं। संपूर्ण श्रिष्टी का निर्मान करने वाले ईश्वर ने मनुष्य को अपने एक अंश के रूप में जन्म दिया था। इसलिए ईश्वर की भक्ती को मनुष्य के लिए श्रेष्ट कारे बताया गया है। पूल मालाओं के साथ आकर्शक स्वन आभूशनों से सज्जित श्री आशापुरा मैया की मूरत मन मोह लेती है। श्री आशापुरा मातारानी के दर्बार में नव रातरी के दिनों में भक्तों की भीड और भी बढ़ जाती है। जूना गड़ के श्री आशापुरा मंदिर में श्री ललिता मा अमबा श्री वेराय माता जी एवं मा संतोशी की अत्यंत तेजों मैं प्रतिमाओं के दर्शन होते हैं श्री आशापुरा माता के मंदिर के गुम्बच की कलाकृती अनोख ही है गुंबच पर चारो ओर ओम तथा तृशूल अंकित हैं गुंबच के शीश पर भी तृशूल स्थित है तृशूल भगवान शिव का प्रियशस्त्र है जो दुराचारियों के मन में भै तथा सदाचारियों के मन में आस्था जगाता है मंदिर के सम्मुक व्रहत परिसर है जहां का वातावरण अत्यंत शांत है बहाई भाग में भगवान शिव जी और माता पार्वती जी की सफेद संगमर्मर की बनी सुन्दर पतिमाइस्थित है शिव शंभू भोलिनाद जी और माता पार्वती की ये मूरत कई रहस्यों को उजागर करती पतित होती है ऐसा लग रहा है मानु प्रभु जी माता जी के साथ कैलाश पर विराजबान है गंग बहाए मुंड माल तन शार लगाए शार लगाए श्री आशापुरा धाम मंदिर का वातावरण प्राकरतिक सुन्दर्ता से भरा हुआ है सूरज की पहली किरन जब मंदिर के गुंबच पर पड़ती है तो देवी देवदाओं का ये पावन धाम उसी प्रकार शुभाय मान होटता है जैसे श्रिंगार करने पर किसी दुलहन का रूप आभा से भर उटता है चह चाहते पक्षी, आते जाते साधक और हरे भरे उपवन सा श्री आशापुरा धाम मंदिर अलोक एक आनंद का अनुभव कराता है इश्वर ने अपनी इच्छा से इस संसार को हर सुकसुविधा और आमोद प्रमोच से सम्रिद्ध बनाया है जिसकी आधारशिला प्रकृती मईया है श्री आशापुरा धाम मंदिर में आकर ये आभास हो जाता है कि जहां इश्वर की स्तुती और भजन कीर्टन होता है वहीं तीनों लोग का सुक समाहित है यहां आकर फिर कहीं और जाने की आवशक्त नहीं होती ऐसी भक्त वत्सलता करुणा मईय आशापुरा देवी जी की इस पावन भूमी पर आकर मन भाव विभोर होड़ता है और कंट से यही पुकार निकलती है कि हे माते आप अपना करुणा मईय हाद हम भक्तों के सिर पर सदैव बनाये रखियेगा माता रानी अपनी शरण में आने वाले हर सवाली को अपनी कृपा का प्रसाद देती है और भक्तगण श्री माता की शरण में अपने सभी कश्टों को समर्पित कर स्वयम का कल्यान करते हैं माता रानी की जय श्री आशापुरा धाम की जय